शाम के आठ पॉने आठ हो रहे थे, दिनर बनाने का टाइम हो गया था और प्रेस के कपड़े भी आ गए थे तो सोचा सबसे पहले प्रेस के कपड़े रखती हूँ नहीं तो एक बाट छोड़ दो न तो वो फिर छूटे ही रह जाते हैं तो प्रायोटाईस करके मैंने कम पहले निपटाया फिर मैं गई किचन में किचन में आई तो मैंने दीखा फ्रिज में गोभी रखिया तो सुधर चलो देखा गोभी रस्तार वाली सबजी बनाती हूँ माइनल अप्सक्राइब तमेडागे लिए अग्यारिए जिए पाद में पिसेंगे alors को याथ सबस्क्राइब नियुक्तर वा आध नियुक्त celebration जहे लिए में कुकर बिनागे सborभ नने सяла टील से और नो जुड़ा किया है तुरंत इसमें मैं टमाटर डाल दोंगी जो कि हमने कट करके रखे दे नमक स्वादनुसार डाल दीजिए अब इसे मैं मिक्स करके थोड़ी दे रखूंगी थाकि टमाटर जो हैं गल जाए तो मैं धक्कन को ना लगाने रही हूं बस उपर से धक दे रही हूं आप प्लेट से जब भी यहाद आ जाए ना फानी पीते रहना चाहिए अब आटा गूतने से पहले ना मैंने अपने राइट हैंड की सारी जो रिंग्स होती हैं वो लेफ्ट हैंड में ट्रांस्वर कर ली थी और अब मैं आटा लगा लोंगी आटा बिलकुल मुलायम लगाओंगी क्योंकि मुझे रोटी बनानी है अगर पूड़ी लगानी होती तो कड़क बना लेती तब तक हम सब्जी बना लेते हैं इतनी देर में आटे को भी रेस्ट मिल जाएगा आटा मैंने गूत लिया है इसको रख देते हैं साइड में चलिए टमाटर हमारे हो गए थे अच्छे मशी हो अगर स्टार्टिंग में टमाटर पीस के डालो ना तो सब्जी में तेल और मसाले जादा लग जाते हैं चलिए तो अब इसमें सुखी मसाले कुछ ज्यादा फैंसी नहीं बस धनिया पाउडर और लालमिच पाउडर मैंने डाल के अच्छे तरीके से मिक्स कर दिया है और इ किसे तो बड़े रखेंगे चलिए अब हम कुकर का धकर लगा देंगे और इसमें करीबन दो से तीन सीटी लियाएंगे चलिए जब तक हमाई सब्जी हो रहे है तब तक मैं रियांश को थोड़ा सा पढ़ा लेती हूं वैसे पी छोटे बच्चों के लिए ना 10-15 मिट पढ कितनी युमी देख रही है मतलब सब्जी में उपर से में डाल देती हूं बारी कट की हरी धनिया पती और थोड़ा सा गरम मसाला बस मिक्स करेंगे और सब्जी सर्फ करने के लिए बिल्कुल रेडी है मुझे ऐसी लिट पटी गोभी आलू की सब्जी अच्छी लगती है आ क्योंकि लंच के टाइम पे तो कोई कहीं बीजी होता है तो हो नहीं पाता है डिनर टाइम मींस फामिली टाइम अब मैंने प्लेट भी लगा ली थी तो बस यमी यमी गोभी आलू सालेट रोटी और साथ में चट्टिनी धनिया और पुद्देने वाली मस्त मतलब डिनर इत अस डिनर में क्या बनाया ज़रूर बताएगा एंजोई